रॉयल संस्थान Udaipur में एक बार पुनः आप सभी का हार्दिक स्वागत है। आज का वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है, चाहे पेरेंट्स की बात हो या स्टूडेंट की। कई बार पेरेंट्स अपने बच्चों को घर से बाहर भेजते हैं तो कहीं ना कहीं उनको डर रहता है कि दूर कहाँ भेजें, आजकल सेफ जगह ही नहीं है, या तो बच्चा रास्ता भटक जाएगा या बच्चे की ओवरऑल सेफ्टी को लेकर पेरेंट्स टेंशन में रहते हैं। कई बार पेरेंट्स ये भी सोचते हैं कि हम हमारे बच्चे का इलेवन ट्वेल्थ केवल नॉर्मल करवाएंगे, उसके बाद में हम एक साल तैयारी करा के बच्चों को जो है अच्छी यूनिवर्सिटी कॉलेज में भेजेंगे, क्योंकि उनको लगता है इलेवन ट्वेल्थ के साथ में तैयारी कराने पर इतना बर्डन हो जाता है कि बच्चा अपना जो है वो सहन नहीं कर पाता है या वो अपने आप को जो है फिट महसूस नहीं करता, और कई बार बच्चा उसके चक्कर में डिप्रेशन में आ जाता है, जिसको अपन ये बोलते हैं कि बच्चे के एक्स्ट्रा लोड हो गया। इसके अलावा ऐसे बच्चे जिनके नॉर्मल परसेंटेज है और कई बार मीडियम को लेके भी रहता है कि इंग्लिश मीडियम के लिए वर्तमान टाइम में विशेष तौर पे एग्रीकल्चर में अच्छी एजुकेशन नहीं है, तो ऐसे बच्चे हैं उनके भी कुछ डाउट है, तो वो भी आज के इस वीडियो में मैं आपको एक एक इन बच्चों से बातचीत करके आपको सोल्व करवाऊंगा और आपके पूरे डाउट जो भी एक पेरेंट्स के होते हैं, बच्चे के होते हैं, वो पूरे एग्रीकल्चर से रिलेटेड दूर करने की कोशिश करूंगा। बिना ज़्यादा टाइम ख़राब करें सबसे पहले मैं इन बच्चों का आपसे इंट्रोडक्शन करवाऊंगा, उसके बाद मैं धीरे धीरे करके हमारी बातचीत को आगे बढ़ाऊंगा। सबसे पहले तो बेटा आप सभी का रॉयल परिवार में हार्दिक स्वागत है।
Thank you sir.
हाँ, आज जैसे मैं, क्योंकि मैं दिल्ली गया हुआ था किसी काम से, जैसे आया सुबह आते ही ये मुझे मिल गए थे, तो ये बच्चे यहाँ से ट्वेल्थ पढ़े हैं और ये अपने डॉक्यूमेंट्स लेने आए हैं। ट्वेल्थ के बाद में इनकी marksheet, TC, migration, character certificate ये लेने आज ही आए हैं। तो आते ही मैंने कहा चलो आपका अच्छा रिजल्ट है, एक बार आपका एक वीडियो बनाते हैं ताकि दूसरे बच्चों को मोटिवेशन मिले। तो अब एक एक करके इन सब बच्चों का इंट्रोडक्शन लेते हैं। आप बताइए बेटा।
सर मेरा नाम पंकज चौधरी है, मैं प्रॉपर अजमेर ज़िले के एक छोटे से गांव नुआ से बिलोंग करता हूँ।
नुआ।
Yes sir.
अच्छा, नुआ में तो एक कॉमेडियन है, वही तो आपके गांव का नहीं है?
नहीं सर, वो किशनगढ़ का है।
अच्छा, वो किशनगढ़ के हैं।
किशनगढ़ के हैं।
बहुत बढ़िया। आप बताएं बेटा कहाँ से हैं?
सर मेरा नाम अमन कुमार है और मैं कलेशिया की ढाणी टोंक टोंक ज़िले के से रहने वाला हूँ।
टोंक के रहने वाले आप।
Yes.
बहुत बढ़िया। आप बताएं बेटा।
मेरा नाम मोहित जाजड़ा है और मैं नागौर ज़िले के परबतसर तहसील से बिलोंग करता हूँ।
अच्छा, आप परबतसर से।
Yes sir.
मैं कुचामन सिटी से हूँ, हमारे बीच में पैंतीस किलोमीटर का ही गैप है।
सर मेरा नाम राहुल चौधरी है और मैं अजमेर ज़िले के पिसांगन तहसील से बिलोंग करता
अच्छा, आप पिसांगन से, बहुत बढ़िया, वेरी गुड। अच्छा, उधर से चालू कर देते हैं नेक्स्ट। आप हमें यहाँ बताएं हमारी टीम को, जो बच्चे देख रहे हैं, पेरेंट्स देख रहे हैं उनको, टेंथ क्लास आपने कहाँ से की और ट्वेल्थ कहाँ से की? टेंथ के आप स्कूल का नाम प्लस परसेंटेज साथ में बताएं ताकि पेरेंट्स को यूँ ध्यान में रहे बच्चों को कि आपका एकेडमिक कैसा रहा है।
हूँ। मेरी टेंथ मैंने पिसांगन तहसील से की थी, Swami Vivekananda government model school.
बहुत बढ़िया।
Seventy eight percent थे सर मेरे टेंथ के अंदर।
अच्छा, और ट्वेल्थ में?
ट्वेल्थ में ninety one point six zero.
School का नाम क्या है?
Royal public school sir.
Royal public school हमारी खुद की स्कूल है। ट्वेल्थ फाउंडेशन बैच का बच्चा है। आप हिंदी मीडियम से हैं, इंग्लिश मीडियम से?
English medium.
आप चारों ही बच्चे शायद इंग्लिश मीडियम से हैं, चारों ही हमारे इंग्लिश मीडियम बैच से।
एक ही बैच के हैं चारों। अच्छा, साथ में आप ये भी बता दीजिए यहाँ पे, आपने यहाँ एडमिशन इलेवेंथ में लिया था या ट्वेल्थ में?
इलेवेंथ में सर।
इलेवेंथ क्लास में एडमिशन लिया था। इलेवेंथ और ट्वेल्थ दो साल बच्चा ये रॉयल पब्लिक स्कूल में पढ़ा है। आप बताइए बेटा, आप बताएं टेंथ ट्वेल्थ की परसेंटेज और स्कूल का नाम, टेंथ वाले स्कूल का परसेंटेज, ट्वेल्थ की स्कूल परसेंटेज और इलेवेंथ और ट्वेल्थ कौन से बैच में यहाँ आए थे?
मेरे सर टेंथ में सिक्सटी परसेंट थे और मैंने tenth Parbatsar tehsil Swami Vivekananda government model school से की थी।
बहुत बढ़िया,
और ट्वेल्थ में मेरे eighty seven point sixty percent थे और मैंने रॉयल पब्लिक स्कूल से ही ट्वेल्थ की थी।
बहुत बढ़िया।
और इलेवेंथ में यहाँ एडमिशन लिया था।
इलेवेंथ में आ गए थे आप, बहुत बढ़िया। साठ परसेंट से बच्चा एट्टी सेवन पे पहुंचा है, वेरी गुड। आप बताइए बेटा।
सर मेरे टेंथ में seventy seven point eight percentage है और मैंने अजमेर में सेंट फ्रांसिस स्कूल से की हुई है।
बहुत बढ़िया।
और ट्वेल्थ में मेरे नाइन्टी थ्री परसेंट है जो मैंने रॉयल पब्लिक स्कूल से की।
अच्छा, आप भी इलेवेंथ में आ गए थे, वेरी गुड।
यस सर.
आप
सर मैंने टेंथ पर, परबतसर तहसील से की है, संस्कार पब्लिक स्कूल, और सेवेंटी एट परसेंट मैंने स्कोर किया,
अच्छा, ट्वेल्थ में स्कोर क्या रहा?
Eighty six point forty.
Eighty six percent रहे ट्वेल्थ के अंदर। आप चारों बच्चे ही रॉयल इंस्टीट्यूट के अंदर, रॉयल पब्लिक स्कूल के अंदर आप जो है इलेवेंथ क्लास में आए, इसका मतलब दो साल तक ये बच्चे जो है रॉयल पब्लिक स्कूल के अंदर पढ़े और साथ में फाउंडेशन की आपने तैयारी की है। चारों बच्चे बताएंगे मुझे, आप चारों हॉस्टल में रहते थे या रूम लेके रहते थे?
हॉस्टल में थे सर।
चारों ही हॉस्टल में रहते थे। कौन इलेवेंथ में कौन से हॉस्टल में थे और ट्वेल्थ में?
प्रताप।
अच्छा, बहुत बढ़िया। चारों बच्चे हॉस्टल में रहे हैं, दो साल संस्थान को इन्होंने दिए हैं। आपने केवल ट्वेल्थ की तैयारी की थी या जेट और CUET का साथ में कंपटीशन की तैयारी भी की?
साथ ही सर।
हाँ, हम पेरेंट्स और बच्चों से रिक्वेस्ट करेंगे कि ये वो बच्चे हैं, आप गौर से सुने, जिन्होंने टेंथ करके यहाँ एडमिशन लिया और साथ में फाउंडेशन की तैयारी की है। जेट का जो है आंसर की आ चुका है, इसके अलावा ओएमआर भी आ चुकी है, मतलब किस बच्चे के कितने नंबर आ रहे हैं वो आज अपन पता कर पा रहे हैं, और CUET का भी रिजल्ट आ चुका है। एक बार इन बच्चों से अपन जानते हैं कि इनका जेट का क्या स्कोर रह रहा है और CUET का क्या स्कोर रह रहा है। आप बताएं बेटा।
सर मैंने CUET में फोर एट टू स्कोर किया है।
Four Eighty two, चार सौ बयासी नंबर बच्चे के CUET में आ रहे हैं और JET में
Eight two. Yes sir. Sir around तीन सौ।
तीन सौ नंबर अराउंड इस बच्चे के JET में आ रहे हैं। सभी पेरेंट्स और बच्चों को बताना चाहूँगा, CUET में अगर आपके तीन सौ से ऊपर नंबर आ रहा है तो किसी न किसी यूनिवर्सिटी कॉलेज में आपका एडमिशन हो जाएगा। CUET में छह सौ नंबर का पेपर आ रहा है, अगर तीन सौ से ऊपर आ रहे हैं तो कहीं ना कहीं होगा, अच्छी जगह नहीं होगा। अगर आपके साढ़े तीन सौ आ रहे हैं तो आपका एग्रीकल्चर कहीं ना कहीं मिलने के चांसेज है। चार सौ से ऊपर नंबर अगर CUET में आ रहे हैं तो आपका अच्छा स्कोर है, और साढ़े चार सौ आ रहे हैं इसका मतलब देश की जो पंद्रह टॉप यूनिवर्सिटीज हैं उनमें आपके एडमिशन होने के पूरे ही चांसेज है, मतलब बेस्ट जगह हो जाएगा। इस बच्चे के साढ़े चार सौ प्लस है, इसका मतलब CUET में टॉप यूनिवर्सिटीज में जाएगा, इसको कोई नहीं रोक सकता।
JET के अंदर जिस बच्चे के 300 से लेके सवा तीन सौ के बीच में नंबर है, उन बच्चों को टॉप जो पांच यूनिवर्सिटीज है वो आप आराम से आपको मिल जाएगी अच्छी यूनिवर्सिटी। इसका मतलब है ट्वेल्थ के साथ में इस बच्चे का जो JET है वो भी अच्छा जा चुका है और CUET में इसके चार सौ बयासी नंबर आ रहा है, मतलब बहुत ही बढ़िया स्कोर है। आप बताएं बेटा।
सर मेरे CUET में five three five percent number है और JET में तीन सौ तीस।
JET में तीन सौ तीस नंबर आ रहे हैं, बहुत बढ़िया बेटा। और CUET के अंदर पाँच सौ पैंतीस नंबर आ रहे हैं, कितनी बड़ी बात है, पाँच सौ पैंतीस नंबर लाना बहुत बड़ी बात है बारहवीं के साथ में। और साथ में ट्वेल्थ का भी बहुत अच्छा इसने रिजल्ट दिया है। JET में तीन सौ तीस का मतलब फर्स्ट चॉइस इसको मिल जाएगी, जो भरेगा वो मिलेगी। ये जो है बच्चा जो है अमन हमारा, इसका रिजल्ट है। नेक्स्ट बेटा आप बताएं, मोहित जाजड़ आप हैं,
सर मेरा CUET का स्कोर है फोर सिक्सटी नाइन और मेरे JET में टू एटी प्लस नंबर आ yes sir
फोर सिक्सटी नाइन, बहुत बहुत बधाई हो बेटा। टू एटी प्लस आ रहे हैं। अब आप देख सकते हो टेंथ क्लास में सिक्सटी परसेंट है, ट्वेल्थ के अंदर अराउंड एटी सेवन, कितने eighty seven है, JET के अंदर टू एटी प्लस है और CUET में फोर सिक्स नाइन, मतलब साढ़े चार सौ का आंकड़ा पार कर रहा है।
yes eighty seven point six
पूरे जो पर्पस थे यहाँ एडमिशन लिया वो पूरे सोल्व हो रहे हैं। आप बताएं बेटा।
सर मेरे CUET में 516 और JET में 316 बन रहे
ये राहुल चौधरी है, पांच सौ सोलह नंबर CUET में आ रहे हैं, JET में तीन सौ सोलह नंबर आ रहे हैं।
तीन सौ सोलह।
जो टॉप यूनिवर्सिटीज लेना चाहेगा इस बच्चे को मिलेगी। ये ओवरऑल इन बच्चों का अभी तक का रिजल्ट है जो कि अपन ने डिस्कस कर लिया टेंथ से लेके अभी तक का। ये इतना आसान काम नहीं है। बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जिनके साढ़े तीन सौ आ रहे हैं तो भी मिठाइयां बांट रहे हैं कि मेरे साढ़े तीन सौ आ गए, चार सौ आने पर भी बच्चे जो है खुश हो रहे हैं। लेकिन अगर कोई बच्चे साढ़े चार सौ से नंबर ज्यादा लेके आ रहे हैं और बारहवीं के साथ में पाँच सौ पैंतीस, पाँच सौ सोलह, चार सौ बयासी और चार सौ उनहत्तर नंबर फोर सिक्स नाइन लेके आ रहे हैं, ये बहुत बड़ी बात है। तीन सौ का आंकड़ा छू रहे हैं, तीन सौ से ऊपर ला रहे हैं JET में, रियल में बड़ी बात है। लेकिन ROYAL INSTITUTE में एडमिशन ले लिया इन्होंने, इसलिए नंबर आगे, ऐसा नहीं है। मुझे पता है दो साल इन बच्चों ने जो रातें काली की है और जिस तरीके से मन से इस सिस्टम को फॉलो किया है, वो ये जानते हैं या फिर हम जानते हैं। आप मन से बताओ, आप मन से बताना कि ये तुक्के से आए हैं या वास्तव में ही आपको लगता है कि आपने जान लगाई थी।
नहीं सर, जान लगाई थी,
sir जान लगाई पूरी मेहनत।
हैं?
जान लगाई थी।
ये कईयों को ऐसा लगता है रॉयल में एडमिशन ले लो बस सिलेक्शन हो जाएगा। आप इनको बताओ तो सही कि आपने कितनी मेहनत की है इसके पीछे,
नहीं सर सबकी मेहनत थी हमारी टीचर की भी मेहनत थी सब आप आपने भी पूरा मोटिवेट किया तो उसी से
कंटेंट भी अच्छा मिला।
मतलब लेकिन आपने जान लगाई है।
मिले हैं।
मतलब मैं कहता हूं रिजल्ट में चार लोगों की भूमिका होती है, स्टूडेंट, फिर पेरेंट्स, पेरेंट्स मम्मी पापा आ गए, और तो स्टूडेंट, पेरेंट्स और इंस्टीट्यूट, तीन हो गए ओवरऑल।
बिल्कुल सर। यस सर।
अगर कोई बच्चा ये ठान ले कि कोई नहीं देख लूंगा मैं, तो क्या इंस्टीट्यूट उसका रिजल्ट ला सकता है?
नहीं सर, खुद को मेहनत करनी पड़ेगी।
मतलब बच्चे को ये दिमाग में सेट करना पड़ेगा कि मैं करना चाहता हूं।
Yes sir.
बच्चा मेन है, मैं हर बार कहता हूं कि बच्चा मेरे को ये कह दे, चाहे उसको किताब पढ़ना ही नहीं है, हम पढ़ाने के लिए राजी है, लेकिन वो ये कह दे कि जी सर मैं करना चाहता हूं। इनके रिजल्ट के पीछे क्या कहानी है बारीकी से अपन पता करते हैं, पॉइंट टू पॉइंट डिस्कस करेंगे। लंबा वीडियो होगा लेकिन मैं आपको चीजें क्लियर करना चाहता हूं, और जो बच्चे इसको देख के इनकी जगह आना चाहते हैं उनको ये पता होना चाहिए कि इन्होंने कौन सा रास्ता फॉलो किया है। सबसे पहले इंट्रोडक्शन हो गया, हम इनसे जानना चाहेंगे कि आप मुझे ये बताएंगे, जैसा कि मेरा ये मानना है कि किसी भी बच्चे को रिजल्ट आने के लिए पहले सीढ़ी उसकी ये है कि वो क्लास में प्रेजेंट रहे। क्या आप दो साल ईमानदारी से प्रेजेंट रहे थे?
Yes sir.
Yes sir.
उस बात को आपने अच्छे से सुना कि अगर हम बोलेंगे तो बच्चा सामने रहना चाहिए हमेशा, तो आप लोग प्रेजेंट रहे।
Yes sir. Yes sir. Yes sir.
लेकिन मान लो कोई बच्चा एबसेंट रहे, आप हॉस्टल में रहे, तो हो सकता है इधर क्लासेस चालू होगी और आप हॉस्टल में आराम से सो रहे हो, तो क्या आपके वहाँ मैनेजमेंट की तरफ से हॉस्टल में ये ध्यान रखा गया कि बच्चे क्लास में गए कि नहीं गए?
हाँ सर। यस सर, वहाँ पर अटेंडेंस होती थी और एब्सेंट की वहाँ पर एप्लीकेशन ली जाती थी, कोई कारण हो तो ही रोक सकते थे।
अच्छा, बाकी ऐसे पूरा ध्यान रखा जाता, ऐसा तो नहीं बच्चे सो रहे हैं हॉस्टल में?
जी सर, बिल्कुल पूरा। नहीं नहीं सर, ऐसा कुछ नहीं।
अच्छा,
वार्डन सर आते थे दो तीन बार।
आते थे, चेक करते थे, बहुत बढ़िया। सात बजे इनकी क्लास चालू हो जाती है। अगले स्टेप पे आते हैं, जैसे ही बच्चा क्लास में आता है तो व्यवस्थित बच्चे को जो है, हमारा ये मानना है कि व्यवस्थित क्लासरूम होना चाहिए। तो हमने अपने संस्थान के अंदर, मैं वीडियोज में बोलता रहता हूँ, बता रहता बताता रहता हूँ पेरेंट्स को कि हमारे पास ये एसी क्लासरूम है और व्यवस्थित क्लासरूम है, हर क्लास में डिजिटल बोर्ड है। ये बात सही है या गलत है?
ये बात एकदम सही है सर, और उनका बहुत हमें बेनिफिट भी मिलता है। जो डिजिटल बोर्ड है उनका जो भी चीज़ समझ नहीं आती वो सर उसमें दिखा देते हैं, पूरा क्लियर हो जाता है मतलब।
अच्छा, डिजिटल बोर्ड से वीडियो भी दिखा देते हैं आपको।
Yes sir.
इसके अलावा एक तरीके से प्रैक्टिकल हो जाता है वहाँ क्लास के अंदर ही एक तरीके से प्रैक्टिकल हो जाता है।
ये प्रैक्टिकली
व्यवस्थित आपके क्लासरूम है। आप बताएंगे बेटा।
Yes sir.
भाई बच्चा आ गया क्लास में, अटेंडेंस हो गई, एसी क्लासरूम है, डिजिटल बोर्ड है, लेकिन मुझे लगता है किसी भी इंस्टीट्यूट की रीढ़ की हड्डी जो है वहाँ का स्टाफ होता है।
Yes sir.
Yes sir.
आपने ट्वेल्थ भी पढ़ी, अच्छे नंबर लेके आए, 93% बने आपके, और आपने जो है ये भी पढ़ा, कंपटीशन भी किया साथ का साथ।
Yes sir. Yes sir.
स्टाफ को लेके आप क्या कहना चाहोगे, थोड़ा सा बारीकी से आप बताएं।
Sir staff अच्छा है, जैसे टेस्ट होते हैं उसमें पूरा ध्यान रखते हैं, कोई चीटिंग तो नहीं कर रहा, और खासकर टीचर तो बहुत ही अच्छे हैं। जो कंटेंट उन्होंने दिया एग्जैक्ट वहीं से क्वेश्चन उठ के आए।
बहुत बढ़िया।
तो मैं तो ये बोलूँगा कि जो टीचर ने पढ़ाया है उसको बस जाके ब-, कुछ बाकी ना रखें और डेली का डेली पढ़ेंगे तो आप आराम से सक्सेस हो जाओगे।
नहीं, लेकिन इसमें ऐसा रहता है कि बारहवीं बोर्ड का कोर्स थोड़ा सा अलग है, अराउंड फिफ्टी परसेंट ऐसे चैप्टर्स है जो अलग है, जो कि बारहवीं ग्यारहवीं की बुक में नहीं है लेकिन अलग से पढ़ना होता है, तो आपको क्या पूरा पढ़ाया गया व्यवस्थित?
हाँ। Yes sir. यस सर, पूरा कंप्लीट अलग अलग टाइम पे कोर्स कराया गया। जैसे पहले बोर्ड का पूरा कंप्लीट करा दिया, साथ में थोड़े दो तीन क्लास से कंपटीशन की भी चलाई गई और आखिरी में फिर जब जैसे बोर्ड का कंप्लीट हुआ उसके बाद में पूरा जो CUET का जो JET का कोर्स भी कंप्लीट कराया गया।
बहुत बढ़िया। जब हम बच्चों को यहाँ पढ़ा रहे हैं, कंटिन्यू मेहनत करा रहे हैं, तो कई बार पेरेंट्स क्या करते हैं, बीच बीच में बच्चे को जो है गांव बुलाते हैं। उन पेरेंट्स को आप क्या कहना चाहोगे? पेरेंट्स कई बार मेरे से फोन पे बहस करते हैं, आपको तो जानते हो अच्छे से पता है, दो साल हो गए, और कि सर दो दिन की छुट्टी है सर भेज दो ना, क्या है भेरू जी के जाना है या माता जी के जाना है या फिर मासी नाराज हो रही है।
सर
आप ये बात पेरेंट्स को समझाओ, क्योंकि मुझे दर्द होता है उस उस टाइम मुझे लगता है यार हमारा एक एडमिशन IRI वाला है या BHU वाला भी सुमेरपुर ही जाएगा, क्योंकि पेरेंट्स मान नहीं रहे। तो उन एक एक दिन, एक एक दो दो दिन की पेरेंट्स बीच में छुट्टी लेके बच्चे को बुलाते हैं, तो क्या रिजल्ट पे फर्क पड़ता है?
जी सर, बिल्कुल फ़र्क पड़ता है, क्योंकि अगर मान लीजिए कोई टॉपिक इंपॉर्टेंट चल रहा है, जैसे केमिस्ट्री में अपन ने जीओसी ले ली, तो अगर वो दो दिन के अंदर चला गया तो पूरी जीओसी नहीं आने वाली समझ में, और जब वो जो बेस समझ में नहीं आया तो उसका पूरा आगे वाले चैप्टर भी खराब ही जाएंगे।
हम्म। अच्छा, तो आपका ये कहना है कि बच्चा प्रेजेंट रहे।
बिल्कुल पूरा साल प्रेजेंट है, अगर वो यहाँ आया है ना तो कंप्लीट पूरा अपना हंड्रेड परसेंट देना चाहिए उसको।
बहुत बढ़िया, गुड। हाँ बच्चा आप आप लो बेटा। हाँ, जैसे बच्चे कंटिन्यू पढ़ रहे हैं, वो अपनी मेहनत भी कर रहे हैं, हंड्रेड परसेंट दे रहे हैं, लेकिन कई बार बच्चे पढ़ते पढ़ते ही उनको ऐसा लगता है, मतलब उनको यूँ टेंशन भी होती होगी, तो और अब कई बार अपन न्यूज में भी पढ़ते हैं, अखबार में भी देखते रहते हैं कि भाई आज बच्चों ने ये कर लिया वो कर लिया, तो ROYAL INSTITUTE के अंदर बच्चे टेंशन नहीं ले, डिप्रेशन में नहीं आए, क्या इसके लिए विशेष सुविधाएं दी गई है आप लोगों को?
यस सर, ज़रूर।
क्या क्या कराते हैं अपन कंटिन्यू?
इसमें सर क्या है कि इतना भी अपने पर वो नहीं रहता बजट कि अपन इतना पढ़े रोज़, जितना क्लास में पढ़ाया उतना ही कवर यस सर, उतना ही होता है, उससे ज़्यादा करने की ज़रूरत भी नहीं है और वैसे उससे हो जाता है नोट से पूरा सब कुछ।
वापस जाके पढ़ना है। अच्छा, आप मुझे ईमानदारी से बताएं, क्योंकि आप एक एवरेज बच्चे सिक्सटी परसेंट के, कभी आपको ऐसा लगा कि यहाँ पे प्रेशराइज किया जा रहा बच्चों को कि पढ़ना ही है, टेस्ट में नंबर लाने ही है, नहीं तो पिटाई करेंगे? हमारे टाइम जैसे टीचर्स लोग जो है डंडे रखते थे, तो रॉयल में कभी डंडा देखा किसी के हाथ में?
कभी डंडा नहीं देखा सर।
<laughs> हाँ।
जो मोटिवेट किया जाता है सेमिनार में, उसी से मैं तो मोटिवेट हुआ हूँ, क्योंकि सिक्सटी परसेंट थे मैं टेंथ में, वहाँ मतलब सिक्सटी परसेंट ऐसे आ गए, लेकिन यहाँ जो मोटिवेट किया और मैंने फिर मेहनत की, सर की मेहनत थी, मेरी मेहनत थी, तो बहुत फ़ायदा
हाँ। हाँ। उससे फायदा मिला। मतलब जो मोटिवेशनल सेमिनार होते हैं उसका आउटपुट आता है।
आता है सर, बिल्कुल
अच्छा, बहुत बढ़िया। अच्छा, आप बताओ बेटा, जैसे आपके बोर्ड के जो टीचर थे और कंपटीशन के जो टीचर्स थे, जैसे एक एवरेज बच्चा होता है क्लास के अंदर, जैसे इसको बोलते हैं अपन बेस सेग्रीगेशन की, टॉपर्स बच्चे उनको अलग ले आओ, कमज़ोर कमज़ोर है उनको ले आओ, टॉपर्स को इतना बढ़िया पढ़ाओ ताकि अखबार में छापने के काम में आए, कमज़ोर है कि उनको पूछो ही मत कुछ।
यस सर। हम्म।
तो क्योंकि आप दोनों रूममेट रहे हैं, तो क्या ROYAL INSTITUTE में कभी ऐसा हुआ कि टॉपर्स के अलग बैच बना दिए गए, उनको अलग पढ़ाया गया, कमज़ोर को कि नहीं नहीं ये तो खाली फीस देने का काम है, ऐसा हुआ? या फिर यहाँ जिस बैच में शुरू से लेके लास्ट तक थे तो एक ही बैच चला कंटिन्यू?
नहीं सर, ऐसा बिल्कुल नहीं है, एक ही बैच में पढ़े थे सब और सब टीचर सब बच्चे को एक जैसा ही मान के पढ़ाते हैं, तो कोई ऐसा सेग्रीगेशन नहीं होता।
अच्छा, बेस सेग्रीगेशन की प्रॉब्लम नहीं है रॉयल में।
नहीं, नहीं होता सर।
अच्छा, हम पूरी कोशिश करते हैं कि 47% वाले की समझ में आए तो 97 वाले के अपने आप ही आ जाएंगे। सही बात है कि नहीं है?
Yes sir.
हाँ, तो कुल मिला के हमारी तरफ से पूरा इन चीज़ों का ध्यान रखा जाता है। अच्छा, कई बार ऐसा होता है, जैसे कई बार देखा गया है कि किसी बच्चे को इलेवन ट्वेल्थ में कहीं तैयारी करने भेज दिया, फिर वो पता चला कि नीट करने गया या जेई करने गया, तो वो नीट जेई तो छोड़ो, बारहवीं दोबारा करनी पड़ रही है, फेल हो जाते हैं कई बार बच्चे।
हम्म। Yes sir.
तो ROYAL INSTITUTE में बच्चा बोर्ड भी अच्छा करे, मैं कहता हूँ अकेडमिक भी मायने रखता है, और साथ में आप जेट CUET भी कर लें, तो उसके लिए हम, हम टेस्ट लेते हैं बच्चों के, Subjective भी लिए ऑब्जेक्टिव भी।
Yes yes sir.
तो पहले तो ये बताओ, क्योंकि सब्जेक्टिव की कॉपी चेक करना टफेस्ट जॉब है धरती पे, तो, तो टीचर्स के लिए भी एक एक्स्ट्रा काम आ जाता है।
बिल्कुल। हाँ सर।
तो आप लोग बताओ, क्या वास्तव में आपके सब्जेक्टिव टेस्ट हुए थे?
जी सर, दोनों टेस्ट हुए थे, सब्जेक्टिव भी हुए थे और ऑब्जेक्टिव भी हुए थे।
अच्छा, कंटिन्यू चले पूरी साल।
यस सर, एक संडे जैसे ट्वेल्थ वालों के एक संडे सब्जेक्टिव तो अगले संडे ऑब्जेक्टिव, इस तरह अल्टरनेट थे।
बहुत बढ़िया। अच्छा, कई बार कुछ बच्चे, क्योंकि आप भुगत भोगी हो, आप रहे हो यहाँ पे तो आप ज़्यादा जानते हो, और आप अपने साथ वालों को भी तो जानते ही हो ना किसने क्या किया।
यस
आप बारहवीं का जब बच्चा यहाँ तैयारी करता है तो कुछ साथी होंगे आपके, नाम नहीं बताना है, बाकी गलती बतानी है कि कुछ ऐसी गलतियां कुछ बच्चे कर देते हैं जिसकी वजह से वो उतना अच्छा नहीं कर पाते।
यस सर। हम्म।
जैसे कई बार लगता है कि यार गजानंद मेरे से बढ़िया करेगा, लेकिन पता चला कि गजानंद तो धीरे धीरे करके रेस से ही बाहर हो गया, तो कोई ना कोई गजानंद ने गड़बड़ की होगी, वो मुझे तो नहीं पता लेकिन आपको पता है।
हम्म। हम्म। यस यस।
तो आप ऐसे कौन से पॉइंट है जिन पे कि या तो किसी बच्चे ने केवल सब्जेक्टिव पे ध्यान दिया, ऑब्जेक्टिव पे नहीं दिया, किसी ने ऑब्जेक्टिव पे दिया तो सब्जेक्टिव पे नहीं दिया, किसी ने क्या किया कि बारहवीं बोर्ड का जैसे ही पेपर हुआ तो उसने सोचा कि आप तो घर जाके पढ़ लेंगे, तो ऐसे भी कई लोग शहीद हुए होंगे या उतना अच्छा नहीं कर पाए जितना कर, करना चाहिए था।
हम्म। Yes sir. Yes हाँ।
तो आप बच्चों को यहाँ क्या बोलना चाहोगे कि इस तरह की गलतियां बच्चों को नहीं, क्योंकि आपके 535 नंबर आए हैं, आप सभी 450 से ऊपर लाए हैं एवरेज बच्चों, तो कुछ तो आपने अलग किया है, या वो जो लोगों ने गलतियां की वो आपने नहीं की।
हम्म। यस सर। सर सबसे पहले चीज़ तो है वो ओवर कॉन्फिडेंस। कुछ बच्चे जैसे नाम तो नहीं लूँगा, पर जैसे जो क्लास टेस्ट होते थे उसमें अच्छे नंबर आते थे तो ज़रा ओवर कॉन्फिडेंस हो जाते थे, तो उस वजह से उनके ज़्यादा नंबर आ नहीं पाए जो मेन एग्जाम हुआ।
हाँ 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 हाँ,
और कुछ ऐसे थे जो जैसे बोर्ड एग्जाम जैसे क्लोज आए तो सिर्फ कम्प्लीटली बोर्ड की तरफ ही डाइवर्ट हो गए। ऐसा नहीं करना होता है, दोनों को आप कहीं ना कहीं इक्वलिटी दे के हाँ।
मैनेज करना होता है। अच्छा, बारहवीं का पेपर होते ही बच्चे गांव जाते हैं कई बच्चे, कि सर अब तो हमने ग्यारहवीं बारहवीं में दोनों में पढ़ लिया, हमारा पूरा कोर्स कंप्लीट है, अब तो हम घर पे बैठ के आराम से जमा जमा के पढ़ेंगे और ऑनलाइन चालू कर दो।
यस सर। हम्म। हाँ।
तो बच्चों से हम रिक्वेस्ट करता हूँ, आपको पता है मेरे जितने रिक्वेस्ट बच्चों से शायद ही कोई करते होंगे।
हाँ मीटिंग
तो मैंने उस टाइम में आपको बार बार कहा कि भाई किसी भी बच्चे को घर नहीं जाना चाहिए और आपके लिए हम एक भी दिन की छुट्टी नहीं रख रहे, रेगुलर हम आपके लिए क्लास लगा रहे, सब कुछ कर रहे हैं।
हम्म।
आप लोग घर चले गए थे या लास्ट तक यहीं थे?
यहीं थे सर लास्ट.
अब समझ में आ गई आपके? अब समझ में आ गई? लास्ट तक पोस्टर में न, इनमें अखबार में वही बच्चा आता है जो लास्ट तक यहाँ टीचर्स के सामने बैठा रहता है। मानो तो ठीक है, नहीं मानो तो आपकी मर्जी है। पेरेंट्स तो देखो 2000 बाद में सबके एक एक है। आज मेरे को कोई मेरा बच्चा दिल्ली से ये कह देगा, मेरा बच्चा ये कह देगा कि मैं नागौर का हूँ और Udaipur से फोन कर दे मेरे पास कि पापा यहाँ तो कोर्स हो गया इलेवन ट्वेल्थ का पूरा कंप्लीट हो गया, जेट CUET मेरे को साथ के साथ पढ़ा दी, आप दो महीने घर पे बैठ बैठ के खाली मैं रिवीजन करूंगा, तो मैं मैं अगर ज्यादा दिमाग नहीं लगाऊंगा तो बुला लूंगा मेरे बच्चों को। फिर मैं थोड़ा सा उसको कहते कहते पापा परीक्षा में आप बैठोगे मैं बैठूंगा, मैं टॉप ला के दिखाऊंगा, ठीक है बेटा आजा। तो पेरेंट्स इतना ही कर सकते हैं। आप इनको गाइड करो एक्चुअल में कि वास्तव में बच्चे को, बच्चे का मकसद यहाँ ट्वेल्थ करना है, ट्वेल्थ के साथ में जेड CUET, और जेड CUET करना है तो उसको कब तक यहाँ रुकना चाहिए,
उसको सर पूरी साल कंसिस्टेंसी रखनी चाहिए। वो जब घर चला जाता है तो उसकी कंसिस्टेंसी टूट जाती है, जिसमें उसको समझ नहीं आता कौन सा टॉपिक पहले पढ़ूँ कौन सा बाद में पढ़ूँ, इसकी वजह से पीछे रह जाता है।
और बारहवीं का पेपर होने के बाद में रुकना चाहिए बच्चे को यहाँ।
बिल्कुल sir.
बिल्कुल सर।
बहुत बढ़िया, जो रुके हैं ना उन्होंने विशेष किया है। अच्छा, जैसे अभी रिजल्ट आया अपने, तो एग्रीकल्चर में भी बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जिनके 200 में से 200 नंबर आए, तो आप इसके लिए क्या कहना चाहोगे?
Yes sir.
जैसे पूरे देश के अंदर मैं बताना चाहूंगा आपको, पूरे देश में एग्रीकल्चर में एक से एक सौ अस्सी बच्चे हैं जिनके 200 में से 200 आए। अब आप सोचो कितना लंबा चौड़ा दो देश है, कितने जेड CUET की कोचिंग है पूरे देश में, लेकिन 180 में से 60 से ऊपर बच्चे, बासठ बच्चों की तो मैंने दो दिन पहले पोस्ट डाल दी थी, अभी मैं आज और डाल दूंगा, मतलब 60 से ऊपर बच्चे अकेले ROYAL INSTITUTE के, उसमें बहुत सारे बच्चे ट्वेल्थ के साथ में। आप में से हैं कोई किसी के जिसके 200 में से 200 आए?
Yes sir.
कितने आए आपके?
एग्रीकल्चर में two hundred out of two hundred.
हाँ, और दूसरे सब्जेक्ट में 200 में से 200 आए।
नहीं एग्रीकल्चर में ही था।
केमिस्ट्री में कितने आए?
One six five.
165। और बायोलॉजी में?
One seventy.
अच्छा, आप अपने एग्रीकल्चर में बताएं कितने आए?
सर मेरे वन नाइन फोर।
194, मतलब एक क्वेश्चन इसका गलत हो गया। तेरे कितने आए? 200, 200 में से 200। और आपके?
टू हंड्रेड।
हाँ, चार में से तीन बच्चों के 200 में से 200 है और एक बच्चे के 194 है। आप देख सकते हो किस लेवल तक जो है टीम काम करती है। और एक एवरेज बच्चे को जिसके 60% है वो बच्चा भी 194 लेके आए हैं, ओवरऑल चार सौ बयासी नंबर लेके आए हैं, ट्वेल्थ में 87 लेके आए हैं। आप देख सकते हो। आगे अपन थोड़ी सी चर्चा करते हैं। अ, कई बार जैसे आप हॉस्टल के बारे में हम डिस्कस करते हैं, अ, कई बार बच्चे पेरेंट्स अपने बच्चों को जब दूर भेजते हैं तो उनको ऐसा लगता है कि बाहर भेजे तो हॉस्टल का थोड़ा अ, पता नहीं कैसा माहौल होगा, तो खाने से अपन चालू करते हैं।
Yes sir.
दो साल आपने रॉयल की मेस का खाना खाया है, अच्छा, कैसा रहा?
Yes.
सही से बताओ ईमानदारी से, कैसा खाना है रॉयल
सर खाना बढ़िया है। बाकी ऐसे देखा जाए इतने बच्चों का खाना साथ बनाना सब करना लेकिन परफेक्ट खाना है।
का? नहीं, कई बार क्या होता है शुरू शुरू में एडमिशन टाइम खाना अच्छा देते हैं, बाद में पलटी मार जाते हैं।
नहीं सर, ऐसा तो
नहीं सर सही है एकदम।
पूरा सही रहा पूरा? अच्छा अच्छा, बहुत बढ़िया। मैं खुद इन बच्चों के साथ में इनकी टेबल पे बैठ के खाना खा रहा हूँ 2011 से, और बच्चों को हम ईमानदारी के साथ में व्यवस्थित खाना देते हैं, जिसमें बच्चों को कभी नेगेटिविटी तो किसी चीज़ की आनी नहीं चाहिए। मतलब जो चीज़ें हैं नीट एंड क्लीन है, उसी का मुझे लगता है पूरा सिस्टम है। अच्छा, जब बच्चे हॉस्टल में चले जाते हैं तो हॉस्टल में जाने के बाद में बच्चे बच्चों का कोई शेड्यूल है या फिर अपने हिसाब से बच्चे पढ़ते हैं?
नहीं सर पूरा शेड्यूल है। सुबह पाँच बजे उठाया जाएगा तो सर उठाएँगे और ग्यारह बजे बोला है कि भाई सो जाओ, जिसको सोना है सो वरना वो पढ़ सकता है, लेकिन सुबह पाँच बजे उठना ही है।
उठना ही है, मतलब 11 बजे तक कंपलसरी है।
हाँ। कंपलसरी
अच्छा, हॉस्टल्स में क्या लाइब्रेरी की व्यवस्था है जहाँ बच्चा बैठ के पढ़ सकता है?
है सर, लाइब्रेरी की व्यवस्था है और रूम में बेंच वगैरह दी हुई है तो वहाँ भी पढ़ सकते हो, लाइब्रेरी में पढ़ सकते
वो अच्छा, जैसे सर्दियों में नहाने के लिए भी गर्म पानी के लिए सुविधा है
हो। बिल्कुल सर, गर्म पानी की सुविधा है।
और पीने के गर्म पानी की सर्दियों में?
पीने की भी है सर, नीचे आरओ लगा हुआ है और मशीन भी है गर्म।
अच्छा, बहुत बढ़िया। इसके अलावा जैसे कई बार पेरेंट्स बच्चों को भेजते हैं तो उनको ऐसा लगता है कि बच्चा कहीं जा रहा है तो रास्ता नहीं भटक जाए, विशेष तौर पे जैसे मोबाइल फ़ोन एक बड़ी बीमारी है, इसके अलावा नशा वर्तमान टाइम में एक बड़ा हो गया, देख पा रहे हैं अपन आस-पास में बच्चे जाते हैं कई बार नशेड़ी बन के आ जाते हैं, तो उन पेरेंट्स को आप क्या कहना चाहोगे जो इसलिए बच्चों को बाहर नहीं भेज रहे कि बच्चा रास्ता नहीं भटक जाए, तो अपने रॉयल में ऐसा कोई है चांसेस कि कोई बच्चा रास्ता भटक सकता है अगर हॉस्टल में रहे तो?
नहीं सर।
नहीं सर, रास्ता नहीं भटकेगा, पूरा ध्यान रखा जाता है और चीफ सर है जो घूमते रहते हैं यहाँ, मतलब पूरा ध्यान रखते हैं कि बच्चा कहीं बाहर ऐसे गलत काम तो नहीं कर रहा है कुछ, तो ऐसा कुछ नहीं है। और जो गलत करेगा उसके लिए फ़ाइन है, तो बच्चा कोई कोई ऐसे डर फ़ाइन के डर से भी पूरा मतलब रो लाइन पे रहता
पूरा ध्यान रखा जाता है, लाइन पे रहते हैं मतलब। बहुत बढ़िया। अच्छा, आप आप मुझे बताइए अमन बेटा, आप यहाँ रॉयल Udaipur कैसे आए? किसने आपको गाइड किया था कि Udaipur में जाओ अच्छा इंस्टीट्यूट है?
सर एक मेरे भैया थे, उनके दोस्त थे, तो उन्होंने एग्रीकल्चर लेके यहाँ क्रैश कोर्स में आए थे वो यहाँ पे।
बिल्कुल,
तो फिर उनसे हमने बात करी कि भैया एग्रीकल्चर के सब्जेक्ट है, कहाँ से पढ़ूँ मैं, तो उन्होंने बोला कि आप यहाँ आ जाओ ROYAL INSTITUTE, और फिर यहाँ पे आए थे मैं।
बहुत बढ़िया। मैं आपको बताना चाहूँगा शॉर्ट में, 12वीं बोर्ड के अंदर हमारे यहाँ इस साल 95 से ऊपर ऑनलाइन और ऑफलाइन मिला के 95 से ऊपर पाँच बच्चे रहे। इसके अलावा 90 परसेंट से ऊपर 81 बच्चे रहे।
85 से ऊपर दो सौ उनतीस बच्चे रहे और 80 परसेंट से ऊपर थ्री सिक्स सेवन, तीन सौ सड़सठ बच्चे रहे। थ्री सिक्स सेवन के अंदर अराउंड पच्चीस बच्चे ऐसे हैं जो ऑनलाइन के हैं, बाकी सभी बच्चे ऑफलाइन के हैं। तो ऐसे बच्चे जो घर बैठ के भी पढ़ना चाहते हैं तो वो भी इस संस्थान के साथ जुड़ के ऑनलाइन पढ़ सकते हैं और साथ के साथ में वो बच्चे जेड सी यू टी का भी पढ़ सकते हैं, क्योंकि हमारा क्लासरूम लाइव रहता है। तो कोई बच्चा अगर यहाँ नहीं आ पाता है किसी कारणवश तो वो आप घर बैठ के भी बेटा पढ़ सकते हो। इसके अलावा अब मैं आपसे सबसे जानना चाहूँगा, क्योंकि अब आप लोगों को लगभग कॉलेज मिलने वाले ही हैं, तो आपके क्या एम है यूँ कि भाई आप क्या करना चाहते हैं इन फ्यूचर एग्रीकल्चर फील्ड में? थोड़ा सा अगर आपके क्लियर है तो आप बताइए।
सर एक तो नाबार्ड बैंक के वहाँ सर्विस देना सोच रखा हूँ और एक जो रिसर्च है वहाँ की भी है।
अच्छा, आप बताइए बेटा।
सर मैंने आगे पीएचडी करके ही फिर थोड़ा रिसर्च में ही।
रिसर्च में आपको आप आगे काम करना।
यस सर।
आप बताइए बेटा।
सर जो कंपटीशन एग्ज़ाम आएंगे गवर्नमेंट जॉब के, वो साथ के साथ देने के साथ पूरी तैयारी करनी।
अच्छा, इन फ्यूचर एग्रीकल्चर में कुछ ना कुछ करना आपको। आप बताएं बेटा।
Research scientist sir.
अच्छा, आपको साइंटिस्ट बनना है। बहुत बढ़िया बेटा। एग्रीकल्चर जो है अच्छा सब्जेक्ट है और इन फ्यूचर इसकी डिमांड रहेगी कि सब कुछ ख़त्म हो सकता है लेकिन और आदमी सबके बिना रह सकता है लेकिन एग्रीकल्चर प्रोडक्ट के बिना नहीं रह सकता। इसलिए ऐसे बच्चे जो इस फील्ड में अपना कैरियर बनाना चाहते हैं वो बिल्कुल इसमें आ सकते हैं। रॉयल इंस्टीट्यूट पूरे देश के अंदर एक नंबर इंस्टीट्यूट है एग्रीकल्चर के अंदर। मैं बताना चाहूँगा CUET का भी रिजल्ट आया है जिसके अंदर हमारे 500 से ऊपर, साढ़े चार सौ से ऊपर, 400 से ऊपर बच्चों की लाइन लगी हुई है। लास्ट ईयर हमारे हाईएस्ट पाँच सौ, पाँच सौ अड़तालीस नंबर थे, इस बार पाँच सौ चौंसठ नंबर रवि जो रघुनाथपुरा का बच्चा है उसके पाँच सौ अट्ठावन नंबर है, पाँच सौ बावन नंबर है। इसके अलावा 500 से ऊपर बच्चों की लाइन लगी हुई है। ये बच्चा जो है इसके 535 नंबर ट्वेल्थ के साथ में है। इस तरीके से मतलब लगभग लगभग लास्ट ईयर हमारे 650 से ऊपर देश के अलग अलग यूनिवर्सिटीज में ICAR के थ्रू गए थे। इस बार उस आंकड़े से कहीं ज़्यादा हम जो है बच्चों को भेजने वाले हैं। JET की अगर मैं बात करता हूँ तो पूरे राजस्थान में 400 से ऊपर अभी तक कोई बच्चे नज़र नहीं आ रहे हैं। हमारा जो बच्चा है शिवम नागर जिसके 405 नंबर आ रहे हैं ओएमआर के अकॉर्डिंग, बाकी फाइनली रिजल्ट आने वाले 2-4 दिन में आ जाएगा, तभी हम आपको बता पाएंगे। इसके अलावा ट्वेल्थ की बात हो तो भी हमारे ज़बरदस्त रिजल्ट है। प्री पीजी की बात करता हूँ, 2024 का रिजल्ट आ गया। टॉप 11 के अंदर 10 रैंक जनरल कैटेगरी की ROYAL INSTITUTE Udaipur की है। हमारे पास हॉस्टल, मेस, खाना वगैरह वगैरह सब चीज़ों की प्रॉपर व्यवस्था है। इसलिए मैं सभी पेरेंट्स से ये कहना चाहूँगा कि किसी को भी भ्रमित होने की ज़रूरत नहीं है। आपके लिए ये बहुत बड़ा टास्क है वर्तमान टाइम में, किसी अच्छे इंस्टीट्यूट की आप खोज करो, आप जांच सको कि अच्छा कौन सा है। ये टफ टास्क है, धरती पे सबसे टफेस्ट जॉब है एक अच्छे इंस्टीट्यूट की जांच करना। तो मैं कुछ चीज़ें आपको बताना चाहूँगा। एक तो उस इंस्टीट्यूट के अंदर यदि कोई बच्चे पढ़ के आए हैं तो पहले तो वो पता करें, उनसे मिले, संपर्क करें।
इसके अलावा इंस्टीट्यूट में खुद जाएं। जब आपको मान लो रॉयल Udaipur में भेजना है तो आप आंख बंद करके विश्वास मत करो, आप अपने बच्चों के साथ में आओ, देखो, दिन भर यहाँ पूरी व्यवस्थाएं देखो, जो बच्चे पढ़ रहे हैं उनसे मिलो। जब आपको लगता है कि वास्तव में यहाँ सब कुछ ठीक है तो ही एडमिशन करवाना है। खाली रील्स देख के किसी भी बच्चे का अपना एडमिशन कहीं पर भी नहीं करवाना है, क्योंकि एक ये बच्चों का क्रिटिकल टाइम है, इलेवन ट्वेल्थ, इसके अलावा ड्रॉपर बेच जो है ये पीक टाइम है बच्चों का। इस टाइम अगर आपने कोई गलत डिसीजन ले लिया तो कहीं ना कहीं बच्चों की आगे की पूरी ज़िंदगी पे इसका इफेक्ट आने वाला है। मैं धन्यवाद दूंगा हमारे उन सभी पेरेंट्स का जिन्होंने इस ROYAL INSTITUTE पे ट्रस्ट किया और इतने दूर बच्चों को हमारे पास भेजा। और मेरी टीम को मैं हार्दिक आभार व्यक्त करूंगा कि एक एवरेज से एवरेज बच्चों को आपने जो है ट्वेल्थ के साथ में उसके सपने साकार कराएं। मैं पुनः आप सभी से रिक्वेस्ट करूंगा कि कहीं पर भी यदि आप अपने लाडले का एडमिशन करवा रहे हो तो एक बार आप ज़रूर रॉयल विजिट करें और जो इस वीडियो में मैंने बातें बताई है उनको एक पेज पे लिख लें कि ये रातों रात के प्रोडक्ट नहीं है। दो साल तक इनके पेरेंट्स, इन बच्चों ने और हमारी पूरी टीम ने लगातार एडमिशन से लेके एग्जाम तक काम किया है, तब जाके आज मैं आपके सामने इन बच्चों का वीडियो बना पा रहा हूँ। तो इन फ्यूचर आप भी इस लाइन में इधर की साइड आके बैठना चाहते हैं तो जो इन बच्चों ने बताया उसको आप फॉलो ज़रूर करें। बेटा आप पधारे, इसके लिए आपका बहुत बहुत आभार।
Thank you sir.
आपने पूरा वीडियो देखा, इसके लिए आपका बहुत बहुत आभार। Thank you, thank you very much.